आप सभी लोगों को नमस्कार, मैं आशा करता हूँ, आप सभी लोग अच्छे होंगे, और मैं आपका स्वागत करता हूँ अंदर स्लाइड शो के इस नए एपिसोड में, इस एपिसोड में मैं आप सभी के साथ मानव शरीर से जुड़े 24 आशे जनेक तथे उपर बाते करू होगा, तच्छे लिए शुरू करते हैं, तथे नमबर एक, मानव आख एक मात्र मल्टी फोकस लेंज है, जो केवल दो मेली सेकेंड में खुद को एड़्जस कर लेता है, तथे नमबर दो, एक व्यक्ती भोजन की बिना एक सब्ता के लिए जीवीत रह सकता है, लेकिन बिन तथे नमबर चार, मानव पेट में मौजूद ऐसिड इतना अधिक स्ट्रॉंग होता है, कि इसमें एक रेजर बलेट को गलाने की शमता होती है, लेकिन फिर भी क्यों ये ऐसिड हमारे शरी को गला नहीं पाता, उसका कारण है हमारे पेट की कोशिक हैं, जो खुद को होने की गती से तिवर गती से पुनरजीवित कर लेती है, तथे नमबर पांच, एक नवजात बच्चा एक मिनिट में लगबग साथ बार सांस लेता है, एक किशोर बीस बार और वैस्क सोला बार, तथे नमबर छे, सभी नवजात शिशुओं की आँखें जनम में नेली रं की होती है, लेकिन सूर्य का संपर्ग में आने पर आँख का वास्तिक गरंग अंतता बाहर आता है, तथे नमबर साथ, जब कोई व्यक्ती चीक मारता है, तो उसकी नाक से निगनने वाले हवा की गती 260 किलोमेटर परती घंटा के आसपास होती है, जो की एक हाई स्पीड ट् टी लगबग 280 किलो का वजन सेहन कर सकती है, तथे नमबर नो, एक स्वस्त किशोर मस्तिष्क लगबग 20 वाट बिजली पैदा कर सकता है, तथे नमबर दस, एक इनसान मुस्कराने के लिए 17 मास भीश्यों का अस्तमाल करता है, और रोने के लिए 43 मास भीश्यों का अस्तमाल करता है तथे नमबर ग्यारा एक पोन वेस्क के शरीर में 206 हड़ियां होती है जबकि एक नए नवजात बच्चे के शरीर में 300 हड़ियां होती है जब बाद में एक दूसरे के साथ गुन मिल जाती है तथे नमबर बारा मानव जांग की हड़ियां कॉंक्रीट से भी अधिक इवन 3 से 7 वर्ष की होती है तथे नमबर 15 मानव जबडे की मास पीशियां 90.8 किलोग्राम की शक्ती पैदा कर सकती है तथे नमबर 16 इंसान के शरीर के अंदर मौजूद रक्त हर दिन में 96,540 किलोमेटर की दूरी तैय कर सकता है तथे नमबर 17 अगर आप अपने होट और ज एक मानव नाख 50,000 प्रकार के अलग गंद को महसूस कर सकता है और मानव आख 1,000,000 विभिन्न रंगों को पैचान सकता है तथे नमबर 19 अपने पूरे जीवन में मानव दोरा निर्मित लार की मादरा दो स्मिंग पोल भर सकती है तथे नमबर 20 जुड़वा बच्चों को छ थोड़कर इस पृत्वी पर माजूद हर विक्ति के शरीर की गंद अलग होती है तथे नमबर 21 नवजाज शिशु जब जनम लेते हैं तो वह केवल काले और सफे तरंगों को ही देखने में सक्षम होते हैं तथे नमबर 22 हमारे आखों का कॉर्णिया मानव शरीर का केवल ए तथे नमबर 24 मानव बालों को मजबूत एसिट के द्वरा भी नस्ट करना बहुत मुश्किल है इसकी केवल एक मात्र कमजोरी है कि यह जोलनशील है तो दोस्तों इसी के साथ यह एपिसोड यही पर खतम होता है मैं आशा करता हूँ आपको यह एपिसोड पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा अब आपसे मुलाकात होगी अगले एपिसोड में तब तक के लिए धन्यवाल